Hello friends, welcome to Gyan Seva 24। So आज हम लोग देखेंगे Eduteria Current Affairs का प्रैक्टिस सेट नंबर छः, जो कि 1 जनवरी 2023 से 7 फरवरी 2023 तक का करंट अफेयर है, जो कि टीचर्स बिहार टीचर्स 3.0 के लिए और ऑल एग्ज़ाम के लिए भी ये जो है अच्छा होने वाला है। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जिसमें पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2023 के अनुसार 2021 और 22 में आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के देशों में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय प्रवाह किस देश में हुआ है? सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय प्रवाह जो हुआ है ये भारत में हुआ है। नेक्स्ट है कि किस राज्य में भारत पहली और पहली बार पेंट ब्रश स्विफ्ट तितली की तस्वीर खींची गई है, उसका दस्तावेजीकरण किया गया है। तो पहली बार किस जो पेंट ब्रश स्विफ्ट तितली का तस्वीर खींचा गया है और उसका दस्तावेजीकरण किया गया, ये किस राज्य में पहली बार हुआ? तो ये हुआ है हिमाचल प्रदेश में। राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि विश्व पर्यटन संगठन द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 पुरस्कार दिया गया है? सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 का पुरस्कार किस गांव को मिला है, किस किसके द्वारा दिया गया है? तो ये दिया गया है धोर्डो गुजरात, धोर्डो गुजरात को दिया गया है। नेक्स्ट है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 21 अक्टूबर 2023 को किस शहर में भारतीय सैन्य विरासत महोत्सव के पहले संस्करण का उद्घाटन किया है? ठीक है, तो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, 21 अक्टूबर 2023 को सैन्य विरासत महोत्सव के पहले संस्करण का आयोजन जो है कहाँ पर किए हैं? तो नई दिल्ली में किए हैं। राइट आंसर नई दिल्ली हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम के शुभारंभ के अवसर पर साहिबाबाद को दुबई डिपो से जोड़ने वाली किस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है? कहाँ से कहाँ तक? तो साहिबाबाद को दुबई डिपो से जोड़ने के लिए किस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा Namo Bharat rapid rapid X train. Namo Bharat rapid X train जो है साहिबाबाद को दुबई दुहाई से जोड़ने वाली ट्रेन है। नेक्स्ट है कि 18 अक्टूबर 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य के चतुर्थ कृषि रोड मैप जो है 2023 से 28 का शुभारंभ किया है? चतुर्थ कृषि रोड मैप का द्रौपदी मुर्मू के द्वारा किया गया है शुभारंभ, तो ये कहाँ पर किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा बिहार में।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि automated permanent academic account registry के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, जिसमें दिया हुआ है कि इसे शिक्षा मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। किसको? Automated permanent academic account registry को, तो बिल्कुल सही है। दूसरा है कि ए पी ए ए आर के तहत प्री प्राइमरी से लेकर के उच्च शिक्षा तक प्रत्येक छात्र को विशिष्ट पहचान संख्या मिलेगी, ये भी सही है, तो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय की पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाने से इनकार कर दिया है? ठीक है, तो किस जो बताना है कि सर्वोच्च न्यायालय की पांच न्यायाधीश की संविधान पीठ ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाने से इनकार कर दिया है, तो किस मामले में? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सुप्रियो और अन्य बनाम, सुप्रियो और अन्य बनाम यूनियन ऑफ इंडिया मामला के तहत इसको वैध कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, किस संगठन ने सस्ते पानी की ऊंची कीमत शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? सस्ते पानी से सस्ते पानी की ऊंची कीमत शीर्षक से रिपोर्ट जारी किया गया है। ये किया गया है World Wide Fund for Nature, World Wide Fund for Nature के द्वारा। नेक्स्ट है कि नोबेल शांति पुरस्कार विजेता मार्टी अहितसारी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वो किस देश के दसवें राष्ट्रपति थे? मार्टी अहतिसारी, मार्टी अहतिसारी जो है किस देश के दसवें राष्ट्रपति हैं? तो राइट आंसर फिनलैंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दिया है कि केरल के विझिनजाम बंदरगाह पर पहुंचने वाला पहला मालवाहक जहाज कौन है? कहाँ पे? तो केरल के विझिनजाम बंदरगाह पर पहुंचने वाला पहला माल मालवाहक जहाज हो जाएगा जेन हुआ फिफ्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेपेटाइटिस सी के उन्मूलन की दिशा में डब्ल्यू एच ओ द्वारा गोल्ड टियर का दर्जा हासिल करने वाला पहला देश कौन बन गया है? किसका? तो गोल्ड टियर का दर्जा हासिल करने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो राइट आंसर हो जाएगा मिस्र, हेपेटाइटिस सी की उन्मूलन की दिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अक्टूबर 2023 में किस शहर में नोबेल पुरस्कार विजेता लेखक कवि रविंद्र टैगोर की प्रतिमा का उद्घाटन किया है? ठीक है, तो विदेश मंत्री जो है जयशंकर ने, एस जयशंकर ने 2023 में किस शहर में नोबेल पुरस्कार विजेता जो पाए हुए हैं रविंद्रनाथ टैगोर, उनके प्रतिमा का अनावरण किया गया है? ये हो जाएगा Bac Ninh city Vietnam, Bac Ninh city Vietnam में किया गया है। नेक्स्ट कि 16 अक्टूबर 2023 को भारत ने किस देश के साथ अपनी पहली टू प्लस टू विदेश पर रक्षा वार्ता आयोजित किया? ठीक है, भारत ने किस देश के साथ टू प्लस टू विदेश रक्षा वार्ता आयोजित किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया, जिसका थीम था a defining year for global health action है। इसका थीम है a defining year for global health action. तो ये जो है कहाँ पर इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है जर्मनी में। ठीक है, नेक्स्ट देख लीजिए, विश्व बैडमिंटन रैंकिंग में पहली रैंक हासिल करने वाली पहली भारतीय युगल जोड़ी कौन बन गई है? तो ये बन गया सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। नेक्स्ट है कि महिला हॉकी एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का शुभंकर किया है। महिला एशियाई चैंपियन ट्रॉफी 2023 का शुभंकर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जूही। हथनी का नाम है जूही, यही है शुभंकर 2023 का महिला हॉकी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, दिया हुआ है कि हाल ही में किस राज्य के डंपा टाइगर रिजर्व में टॉड की नई प्रजाति खोजी गई? डंपा टाइगर रिजर्व में टॉड की नई प्रजाति, तो ये हो जाएगा मिजोरम में। चौथे पैरा एशियन गेम्स 2023 में भारत के ध्वजवाहक कौन है? चौथे पैरा एशियन गेम्स 2023 का पूछा है भारत के ध्वजवाहक, तो राइट आंसर हो जाएंगे पारुल परमार और अमित सरोहरा। पारुल परमार और अमित सरोहा है भारत के 2023 के चौथे पैरा एशियन गेम्स के ध्वजवाहक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली बार तिलापिया प्रो प्रोवायरस किस राज्य में देखा गया है? तिलापिया परावो वायरस जो है किस राज्य में देखा गया है? तो राइट आंसर तमिलनाडु हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में स्वदेशी स्टेशन स्थापित करने का लक्ष्य रखा है? किस वर्ष तक बोला गया है स्वदेशी स्टेशन अंतरिक्ष में स्थापित करने का लक्ष्य है? तो 2035 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन जो है सुमेलित है? तो इसमें से क्रिस्टोफर लक्सन न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री हैं, डोनियल नोबोआ इक्वाडोर के राष्ट्रपति हैं, रघुबर दास ओडिशा के राज्यपाल हैं। तो राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा, यहाँ पे सब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा किस संस्था को आपदा प्रबंधन में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो बताना है किस संस्था को सम्मानित किया गया गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से। तो राइट आंसर हो जाएगा आर ई सी लिमिटेड को, आर ई सी लिमिटेड को पुरस्कृत किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2023 में कौन सा देश लिम्फैटिक फाइलेरियासिस रोग को समाप्त करने वाला दक्षिण पूर्व एरिया एशिया का दूसरा देश बन गया है? ठीक है, किस रोग को? तो लिम्फैटिक फाइलेरियासिस को रोग को समाप्त करने वाला दक्षिण पूर्व एशिया का दूसरा देश बन गया है। कौन सा है? तो राइट आंसर लाओस हो जाएगा। लाओस जो है दूसरा देश बन गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया है? सखारोव पुरस्कार से तो महसा आमनी को, महसा अमीनी को सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो जो है कि गगन मिशन के पहले उड़ान परीक्षण वाहन का नाम है। पहले उड़ान परीक्षण वाहन का नाम पूछा है इसरो का, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा Abbott mission first, Abbott mission first T V D one, ये हो जाएगा इसके परीक्षण वाहन का नाम। नेक्स्ट है कि किस भारतीय जहाज ने गिनी की खाड़ी में आयोजित पहले भारत यूरोपीय संघ संयुक्त नौसेना अभ्यास 2023 में भाग लिया है? तो गिनी की खाड़ी में आयोजित पहले भारत जो है ये भाग लिया है, तो ये हो जाएगा आईएनएस सुमेधा है, जिसने भारत यूरोपीय संघ संयुक्त नौसेना अभ्यास में 2023 में, याद रखिएगा, भारत यूरोपीय संघ संयुक्त नौसेना अभ्यास में भाग लिया आरएनएस सुमेधा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिया हुआ है कि ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों ने पहली बार अंटार्कटिक क्षेत्र में किस पक्षी में एवियन फ्लू की मौजूदगी का पता लगाया है? किस पक्षी में मौजूद है एवियन फ्लू की मौजूदगी का पता लगाया है? इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्राउन स्कुआ, ब्राउन स्कुआ इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि तीन बेसिन जैव विविधता पारिस्थितिकीय तंत्र तथा उष्णकटिबंधीय वन शिखर सम्मेलन 2023 का मेजबान शहर कौन सा था? तीन बेसिन जैव विविधता पारिस्थितिकीय तंत्र और उष्णकटिबंधीय वन, इन तीनों के सम शिखर सम्मेलन 2023 का मेजबान शहर कौन सा था? तो राइट आंसर हो जाएगा ब्रेजाविले, बेंजाविले था, बेंजाविले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। दिया हुआ है पहला इसमें कि यह इंडिया मोबाइल कांग्रेस का सातवां संस्करण था। दूसरा कि यह बंगलुरु में आयोजित किया गया था इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 तेईस। तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर इसमें से कि ये सातवां संस्करण था, ये हो जाएगा राइट आंसर केवल फर्स्ट। ये जो इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 है ये कांग्रेस का सातवां संस्करण था, वो सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि किस देश के द्वारा घोस्ट पार्टिकल या न्यूट्रिनो नामक एल एल्यूसिव पार्टिकल का पता लगाने के लिए पश्चिमी प्रशांत महासागर में टाइड ट्राइडेट नामक दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिनो डिटेक्टिंग टेलीस्कोप का निर्माण किया जा रहा है। ठीक है, इसमें पूछा क्या है कि इसमें किस देश के द्वारा ये जो है घोस्ट पार्टिकल या न्यूट्रिनो नामक एल्यूसिव पार्टिकल का पता लगाने के लिए पश्चिमी प्रशांत महासागर में जो है टाइड्रेट नामक दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिनो डिटेक्टिंग टेलीस्कोप का निर्माण निर्माण किया जा रहा है। तो किस देश के द्वारा किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा चीन के द्वारा। नेक्स्ट है कि किस कंपनी द्वारा भारत का पहला गैसोलीन और डीजल रेफरेंस ईंधन लॉन्च किया गया है? पहला गैसोलीन और डीजल रेफरेंस ईंधन लॉन्च किया गया है, तो ये किया गया है हिंदुस्तान पेट्रोलियम, हिंदुस्तान पेट्रोलियम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इफ्को द्वारा किस शहर में भारत के पहले नैनो डीएपी संयंत्र का उद्घाटन किया गया है? पहले नैनो नैनो डीएपी संयंत्र का उद्घाटन किस शहर में हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा गांधीनगर में। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार ने आज़ादी से पहले स्थापित राज्य के सभी सरकारी स्कूलों को हेरिटेज स्कूल घोषित करने की घोषणा की? ठीक है, तो किस जो है स्थापित राज्य के सभी जो है सरकारी स्कूल को हेरिटेज स्कूल घोषित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश के सभी स्कूलों, सरकारी स्कूलों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रथम राष्ट्रपति मार्सिया स्नोगुर मार्सिया स्नेगुर का निधन हो गया है? तो ये किस देश के प्रथम राष्ट्रपति हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा माल्डोवा के। नेक्स्ट है, USA India strategic partnership forum द्वारा किसे प्रतिष्ठित ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2023 प्रदान किया गया? तो किसको प्रदान किया गया है ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड्स 2023? तो राइट आंसर हो जाएगा नीता अंबानी को। राइट आंसर नीता अंबानी को। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि अल्बानिया की राजधानी तिराना में आयोजित अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी कौन है?
तो अल्बानिया की राजधानी तिराना में आयोजित हुआ है। अंडर ट्वेंटी थ्री विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी, तो राइट आंसर हो जाएगा रितिका हुडा, रितिका हुड्डा है। नेक्स्ट है कि इनमें से संबंधित बताना है कौन सही है। तो इसका देखिए बाबा महाराज सातारकर, बाबा महाराज सातारकर ये जो है वारकरी संप्रदाय कीर्तनकार हैं। प्रोफेसर सलीमुल हक ये जो है जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ हैं। बिशन सिंह बेदी तो ये भारतीय क्रिकेटर हैं। तो राइट आंसर हो गया इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि एशियाई पैरा खेल 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एशियाई पैरा खेल 2023 से तो इसका दिया हुआ है, इसका आयोजन चीन के हांगझोउ में किया गया था। एशियाई पैरा खेल 2023 का भारतीय पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत ने स्वर्ण पदक जीता था और भारतीय एथलीट सुमित अंतिम ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता था। तो ये भी राइट आंसर हो जाएगा, इसमें हो जाएगा एक दो तीन जो है तीनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अक्टूबर 2023 में हुई घोषणा के अनुसार देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय किस शहर में? देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय किस शहर में बनाया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश लखनऊ में। नेक्स्ट कि हाल ही में जूनियर वृक्ष को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? जूनियर वृक्ष को किस राज्य का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? तो राइट आंसर लद्दाख का राज्य वृक्ष है जूनियर वृक्ष। नेक्स्ट दिया हुआ है यहाँ पे बुक का नाम है, उससे संबंधित व्यक्ति है, तो जिसमें जिसमें दिया हुआ है कि the reverse swings coloniali colonialism to corporation, ये जो है अशोक टंडन का है। नेक्स्ट है कि breaking the mould reimagining India economic future, ये जो है रघुराम राजन और रोहित लांबा द्वारा लिखा हुआ है। नीलाऊ कुदीचा सिंहा सिंहांगल, ये जो है एस सोमनाथन द्वारा लिखा गया है। India on their minds at women's at India's ideas of India, तो ये रितु मेनन का है। तो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी जो है यहाँ पे सही है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में भारत के किस न्यायाधीश को अमेरिका के प्रतिष्ठित हार्वर्ड लॉ स्कूल ने अपने सर्वोच्च पेशेवर सम्मान award for global leadership, award for global leadership से सम्मानित किया है? तो ये किया गया अमेरिका के किस न्यायाधीश को किया गया, भारत के किस न्यायाधीश को अमेरिका के प्रतिष्ठित हार्वर्ड लॉ स्कूल में सम्मानित किया गया है अवार्ड लॉ Award for global leadership सम्मान से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी वाई चंद्रचूड़ को, डी वाई चंद्रचूड़ को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश का पहला मिशन शक्ति कैफे किस जिले में खोला गया है? शक्ति कैफे तो ये खोला गया है गोंडा में। नेक्स्ट है कि अंतरिक्ष अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के मोक्सी ने किस ग्रह पर सफलतापूर्वक ऑक्सीजन उत्पन्न किया है? नासा के मोक्सी ने किस ग्रह पर सफलतापूर्वक ऑक्सीजन उत्पन्न किया है? राइट आंसर हो जाएगा इसका मंगल ग्रह पे। नेक्स्ट दिया हुआ है कि इसमें से कौन जो है सुमेलित है? सुल्तान इब्राहिम सुल्तान सिकंदर मलेशिया के नरेश हैं। इंद्रमणि पांडे बिम्स्टेक के महासचिव हैं इंद्रमणि पांडे। रॉबर्ट फिको ये स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री हैं। तो राइट आंसर उपयुक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट दिया है कि मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग ने साल 2022 के राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान एवं राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान की घोषणा की है। तो इसमें कौन सा कथन सत्य है कि मध्य प्रदेश के सांस्कृतिक विभाग जो है उसके द्वारा राष्ट्रीय किशोर सम्मान और राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान का घोषणा हुआ है। इसमें दिया हुआ है कि वर्ष 2022 का राष्ट्रीय किशोर पुरस्कार अभिनेता धर्मेंद्र को दिया गया है, ये सही है। दूसरा है लता मंगेशकर पुरस्कार के लिए संगीत निर्देशक उत्तम सिंह को चयन किया गया है, ये भी सही है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में पहली ग्लोबल स्कॉट टेक का सिंथेसिस रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया गया है? स्कॉट टेक का सिंथेसिस रिपोर्ट तो ये जारी किया गया है यूनिसेफ के द्वारा, UNFCCC के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट है कि दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र कहाँ विकसित किया जा रहा है? सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र तो ये किया गया लद्दाख में। एंड लास्ट क्वेश्चन है कि ग्लोबल फिनटेक फेस्टिवल में किस संस्था ने फेस ऑथेंटिकेशन सिस्टम लॉन्च किया है? फेस ऑथेंटिकेशन सिस्टम लॉन्च किया गया है किस संस्था के द्वारा? तो राइट आंसर हो जाएगा U I D A I, U I D A I संस्था के द्वारा किया गया है।